Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, डबल ए ट्रिपल सी का शेड्यूल जारी हो चुका है, यानी जिन कैंडिडेट को AYUSH में admission लेना है B M S, B H M S, B M S, B S M S में, तो वो अभी registration कर सकते हैं। हालांकि ये शेड्यूल इसका होम्योपैथिक की वेबसाइट पर काफ़ी दिन पहले अपलोड हो गया था, लेकिन डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर ऑफिशियली अभी अपलोड हुआ है। तो मैं यहाँ पर आपको इसका शेड्यूल बता देता हूँ, कब आपको registration करना है, कब चॉइस फिलिंग करना है और फर्स्ट, second और mop up round, stray vacancy round का क्या शेड्यूल रहेगा, इस वीडियो में चर्चा कर लेते हैं हम। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर चॉइस फिलिंग के लिए आप कौन सी कॉलेज कैसे फिलिंग करें, तो इसके लिए आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं AYUSH की, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। तो सबसे पहले हम शेड्यूल देख लेते हैं first round का। तो first round के registration टेंथ नवंबर 22 से स्टार्ट होकर फोर्टीन्थ नवंबर 22 तक क्लोज हो जाएंगे और इसकी चॉइस फिलिंग का फोर्टीन्थ नवंबर 22 तक रहेगा और लॉकिंग कर सकते हैं इसमें फोर्टीन्थ नवंबर 22 तीन बजे से रात को 11 बजे तक कर सकते हैं। इसके बाद में ये ऑटो लॉक हो जाएगा। अगर आप लॉक भी नहीं करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये ऑटो लॉक हो जाएगा। इसमें result आ जाएगा सेवनटीन्थ नवंबर 22 को और रिपोर्टिंग टाइम होगा first round के लिए एटीन से 24 नवंबर 22। इसके बाद में second राउंड का शेड्यूल फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होके फिफ्थ दिसंबर तक रहेगा। चॉइस फिलिंग का भी यही टाइम रहेगा। लॉकिंग तीन बजे से लेके रात बारह बजे तक होगी पाँच दिसंबर 22 को। इसके बाद में result आ जाएगा एट्थ दिसंबर 22 को। रिपोर्टिंग टाइम रहेगा इसमें नाइन्थ से लेके सेवनटीन्थ दिसंबर 22। इसके बाद एक बार मोप का शेड्यूल देखें हम, तो mop up के शेड्यूल में 23 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा, 27 दिसंबर 22 तक रहेगा। चॉइस लॉक कर सकते हैं 27 को तीन बजे से लेके रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। इसमें result 30 दिसंबर 22 को आ जाएगा और इसमें रिपोर्टिंग रहेगी 31 दिसंबर 22 से लेके सिक्स्थ जनवरी 23 तक के लिए। इसमें अब एक बार stray vacancy round का शेड्यूल देख लेते हैं। तो इसमें seat Matrix पब्लिश हो जाएगी टेंथ जनवरी 23 को। चॉइस फिलिंग रहेगी इलेवन से फिफ्टीन जनवरी 23 और result एटीन्थ जनवरी 23 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग रहेगी एटीन्थ से लेके 24 जनवरी 23 तक। तो इसमें जो शेड्यूल रहता है ये चार राउंड्स होते हैं, first round, second round, mop up round और stray vacancy round. Government की कंडीशन में ये डबल ए ट्रिपल सी द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं और डीम्ड के लिए तीन round double A triple C द्वारा करवाए जाते हैं और चौथा stray vacancy round concerned deemed द्वारा करवाया जाता है। तो एटीन्थ जनवरी को ये लिस्ट भेज दी जाएगी कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी को और इसके बाद में डीम्ड यूनिवर्सिटी का जो स्ट्रे वैकेंसी कंडक्ट होना है वो 18 से लेकर 28 जनवरी 23 तक होना है। बाद में क्लासें कब स्टार्ट होगी ये आपको बाद में नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो ये शेड्यूल था AYUSH का। अगर आप इंटरेस्टेड हैं B M S, B H M S, B M S और bsms में admission लेने के 15% all india quota के, तो ये शेड्यूल आ चुका है। आप registration करवा के मेरिट के अकॉर्डिंग चॉइस फिल करके आप registration ले सकते हैं। फिर से बता देता हूं, अगर चॉइस फिलिंग के लिए आपको हेल्प लेनी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक का लिंक है, आप ayush की बुक डाउनलोड करके उससे आप चॉइस फिलिंग के लिए हेल्प ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।